हाँ बच्चों, सबको नमस्कार। क्लास टेंथ के बच्चों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं spherical lens का रिफ्रैक्शन। तो that is, पहले हम आपको बताएंगे spherical lens क्या होती है। Spherical lens, in my last video I have discuss about spherical mirrors and mirror formula. तो you please see that video and like, share and subscribe. तो बच्चों, spherical lens दो किस्म के होते हैं। एक होता है convex lens, convex convex lens और एक होता है concave lens, concave lens. बच्चों, कॉन्वेक्स लेंस इस तरह से होते हैं, दोनों साइड स्फेरिकल होते हैं, ये इसको कहते हैं कॉन्वेक्स लेंस। और concave लेंस दोनों साइड स्फेरिकल होते हैं लेकिन कर्व इनवर्ड्स होते हैं, ये होता है concave लेंस। क्लियर बच्चों? तो concave लेंस बीच में पतला होता है, कॉन्वेक्स लेंस बीच में मोटा होता है। क्लियर? और ये जो एक्सिस है इसको कहते हैं ऑप्टिकल एक्सिस, ये है ऑप्टिकल एक्सिस। क्लियर? और ये ऐसा इसको कहेंगे ऑप्टिकल सेंटर, इसको कहेंगे ऑप्टिकल सेंटर। और ए बी जो है इसको कहते हैं aperture of a lens. A B को क्या कहेंगे? Aperture of lens, aperture of a lens कहते हैं। यहाँ भी इसको ए बी मान लेते हैं तो इसको भी हम एपर्चर कहेंगे। This is convex lens, convex lens and this is concave lens, concave lens. अब बच्चों, कुछ लेंस ऐसे भी होते हैं जैसे एक साइड प्लेन होते हैं, इसको कहेंगे प्लेनो कन्वेक्स, प्लेनो कन्वेक्स, इसको कहेंगे प्लेनो कनकेव। ये एक साइड प्लेन होंगे, इसको कहेंगे प्लेनो कॉनकेव। क्लियर? तो there are two types of lens. तो spherical lens को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है ना, at least one side is, one surface is spherical, at least मतलब एक एक तो होना ही चाहिए, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। इसको हम कहेंगे डबल कन्वेक्स लेंस क्योंकि दोनों साइड मेरा स्फेरिकल है। इसको कहेंगे प्लेनो कन्वेक्स लेंस, एक साइड प्लेन है, इसको कहेंगे प्लेनो कनकेव लेंस। क्लियर? तो खास करके इन क्लास टेंथ आपको ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, that is convex lens and concave lens. तो आप इसको बना लीजिए फिगर को, मिटा दो बच्चों में इसको। और एक किस्म का होता है बच्चों, उसको कहते हैं कॉन्केवो कन्वेक्स, लाइक that, कुछ इस तरह से होता है, इसको कहते हैं concavo concavo convex, concavo convex. और एक कुछ इस तरह से होता है, इसको कहते हैं concavo convex, concavo concave, concave. तो ये आपको हायर क्लास में मिलेंगे पढ़ने के लिए। तो that is your lens. अब इसमें जो इम्पोर्टेंट टर्म्स है in class tenth level, that is, जैसे बच्चों मान लेते हैं ये मेरा कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, क्लियर। और तो आप देखेंगे कि इस ये इसका ये स्फेरिकल पार्ट होगा। तो बच्चों ये ये जो सरफेस है इसका स्फीयर स्फेरिकल पार्ट ये है, और ये जो सरफेस है इसका स्फेरिकल पार्ट ये है, ये क्लियर। तो बच्चों इसका स्फेरिकल पार्ट का इसका एक सेंटर होगा, इसका स्फेरिकल पार्ट का इसका एक सेंटर होगा, क्लियर। और ये मैंने बताया था आपको ऑप्टिकल एक्सिस। तो अगर हम एक लाइन ऐसा ड्रॉ करते हैं लाइक that, तो कहने का मतलब है कि लेंस में दो सेंटर होते हैं, एक सी वन एक सी टू। इसी तरह से इसका एक फोकस होगा इसका, तो इसको हम एफ वन लिखते हैं, और इसका एक फोकस होगा उसको हम एफ टू लिखते हैं। तो बच्चों लेंस के केस में there is two centre of curvature and there is two focus, clear. एक को कहते हैं फर्स्ट फोकस, प्राइमरी फोकस या फर्स्ट फोकस, और दूसरे को कहते हैं second focus, first focus and दूसरे को कहते हैं second focus, clear. First focus वो होता है जब कोई लाइट अगर फोकस से पास होगा तो after reflection it will become parallel to the principal axis, that is called first focus. And second focus वो होता है कि अगर कोई लाइट पैरेलल आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस से तो after reflection it will go through the focus. तो ये ये डिफरेंस है first focus and second focus. First focus से अगर लाइट निकलेगी तो after reflection it will become parallel to the principal axis, and second focus वो फोकस होती है अगर लाइट पैरेलल आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस के तो वहाँ पे मीट करेगी, क्लियर। तो आप माइंड में सेट कर लीजिए कि लेंस में हमेशा दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होते हैं, दो फोकस होते हैं। तो हम अगर इसका सिंपली बनाएं, कोई भी लेंस ले लें, मान लीजिए ये कॉन्वेक्स लेंस है लाइक that, तो हमको ऐसा बनाना पड़ेगा। अगर हम ऐसा करें तो और अच्छा है, that is F one C one F two C two like that. इसी तरह से concave लेंस का भी हम बना सकते हैं like that, C one F one और F two C two. Clear बच्चों? तो that is very important because जब हम रे डायग्राम बनाएंगे तो हमको यही फिगर की आवश्यकता पड़ेगी, तो इसको आप नोट कर लेंगे।
हाँ तो बच्चों, first focal plane and second focal plane, first focus and second focus, ये वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आप क्लियर कर लीजिए। तो जैसे कि मैंने बताया कि लेंस में दो फोकस होते हैं, तो जैसे कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस में फर्स्ट फोकस ये वाला पॉइंट होगा जहाँ से अगर लाइट निकलेगी, जहाँ से अगर लाइट निकलेगी तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो पैरेलल हो जाएगी, that is the first focus in convex lens. Concave lens में जो फर्स्ट फोकस होगा that is this one, F one, ये जो है ये that is F one, F one ये मेरा फर्स्ट फोकस है। That means अगर लाइट वहाँ पे आ रही है, फोकस में अगर लाइट आ रही है तो after reflection it becomes parallel to the principal axis. Clear. तो कॉन्वेक्स लेंस का फर्स्ट फोकस इस साइड रहता है और concave लेंस का फर्स्ट फोकस उस साइड रहता है, ये आपने माइंड में सेट कर लीजिएगा। इसी तरह से कॉन्वेक्स लेंस का सेकंड फोकस को कैसे डिफाइन करेंगे, अगर लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है तो after reflection, not reflection, refraction, it will meet at this point, that is called second focus. इसी तरह से concave लेंस में that is अगर लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है तो ये क्या होगी, डाइवर्ज होगी, but it appears to meet that point, इस पॉइंट को कहेंगे सेकंड फोकस। तो that is आप माइंड में इस तरह से सेट करेंगे, अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो फर्स्ट फोकस इस साइड है और concave लेंस है तो फर्स्ट फोकस उस साइड है। क्लियर। और अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो सेकंड फोकस उस साइड है और concave लेंस है तो सेकंड फोकस इस साइड है। कॉन्सेप्ट तो वही है कि फोकस से लाइट निकलेगी तो after reflection becomes parallel, right. Focus से लाइट निकलेगी तो आफ्टर रिफ्लेक्शन बिकम्स पैरेलल। इसी तरह से फोकस पे लाइट जाएगी तो after reflection becomes parallel to the principal axis, parallel parallel. Clear. इसी तरह से सेकंड फोकस, अगर पैरेलल लाइट आ रही है तो वो मीट करेगी सेकंड फोकस में, अगर पैरेलल लाइट आ रही है तो वो डाइवर्ज करेगी, वो appears to meet a second focus. It is a very important concept of first focus and second focus, इसको आप नोट कर लीजिए। तो बच्चों मिटा दो इसको। अब बच्चों that is convex lens, convex lens, convex lens is also called is also called converging lens. इसको हम क्या कहते हैं, कन्वर्जिंग लेंस कहते हैं। Why? Because it converges all the rays parallel to principal axis. मान लीजिए ये कॉन्वेक्स लेंस है, मैं छोटा सा बना रहा हूँ, दिखाई नहीं देगा आपको, बड़ा ही बना देता हूँ। ये कॉन्वेक्स लेंस है, Clear? ये इसका ऑप्टिकल एक्सिस है, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है। तो light coming parallel to the principal axis, they will pass through the second focus. Light coming parallel to the principal axis, they pass through the focus. So it converges, it converges the parallel beam of light to a point. So it is why it is called converging lens. And your concave lens, concave lens is also called is also called diverging lens, diverging lens. Concave lens को हम डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं, राइट। तो ये आपका this is concave lens, this is concave lens, ये ऑप्टिकल एक्सिस, ये प्रिंसिपल एक्सिस। कोई भी लाइट आएगी जो parallel to principal axis, it will diverge. कोई भी लाइट आएगी parallel to principal axis, it will diverge. So it appears to meet at this point, meet at this point, that is focus. तो एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आता है, which lens is called converging lens, convex lens, which lens is called diverging lens, concave lens. It diverges, it actually meet. तो अगर हम फिर से देखें, अब मिरर से कंपेयर करें तो ये आपको ज़्यादातर रियल इमेज देगी एक्सेप्ट वन पोजीशन। ये आपको अक्सर वर्चुअल इमेज देगी। जस्ट you compare, mirror में हमने देखा था ना, concave mirror, convex mirror, concave mirror, concave mirror को that is converging mirror कहा जाता था और कॉन्वेक्स मिरर को डाइवर्जिंग मिरर कहा जाता था। तो सेम कंसेप्ट यहाँ पे है। तो it will give real image except one position and it will always gives virtual image. तो इसको बना लेंगे आप ना बच्चों। Let us draw the ray diagram. तो उसके लिए फिर से रूल्स हम देखेंगे, वही रे सेम रूल्स है। Rules for drawing drawing ray diagram, ray diagram, rules for drawing ray diagram in case of lens. तो ये मेरा लेंस है, this is lens, this is lens, principal axis. तो पहला रूल वही है कि अगर कोई लाइट इसके प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, राइट, तो it will pass through the focus.
और अगर कोई लाइट फोकस से जा रही है तो after reflection it will becomes parallel. ये पहला रूल है, ठीक है। सेकंड रूल यही है कि अगर कोई लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर से आ रही है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही जाएगी after reflection, refraction, clear. And जो इसमें जो एक अलग रूल ये है कि इसमें लेंस के केस में अगर कोई लाइट अगर कोई लाइट ये आपका इसको कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर, अगर कोई लाइट ऑप्टिकल सेंटर से आ रही है तो वो अनडेविएटेड पास हो जाएगी। तो a light passing through the principal axis is undeviated. कोई लाइट अगर प्रिंसिपल एक्सिस से पास पास हो रही है तो वो अनडेविएटेड, वो सीधी चली जाएगी। That is important point. बाकी तो रूल वही है, ठीक है, तो you should not confuse. तो इसको आप नोट कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट रूल्स। तो बच्चों these are the ray diagram जो आपको प्रैक्टिस कर लेना है कॉन्वेक्स लेंस के केस में। तो पहला जो ऑब्जेक्ट है, object is at infinity. Object मेरा कहाँ है? इन्फिनिटी में है। तो इन्फिनिटी से हम पैरेलल रेज इमेजिन करते हैं। <clears throat> After reflection the image is formed at focus, image is formed at focus. Next object को मैंने कहाँ रखा है? बियॉन्ड सी रखा है, beyond C, C one, beyond C one. तो इमेज में जो बनेगा that is वही पैड हम पैरेलल रेस इमेजिन करेंगे, एक रेज ऑप्टिकल सेंटर से पास कराएंगे जहां दोनों इंटरसेक्ट करेगी, that is the image. तो अगर हम बियॉन्ड सी ऑब्जेक्ट को रखते हैं, the image will be formed between F two and C two, F two and C two, and it is real and inverted and it is magnified. This is very important figure. ये बार बार एग्जाम में आता है कि अगर हम सी वन पे ऑब्जेक्ट को रखेंगे, सी वन पे, तो we get image at C two. तो हम रे डायग्राम कैसे बनाएंगे? ये मेरा ऑब्जेक्ट है, एक रे हम ले जाएंगे ए से parallel to the principal axis, after reflection passing through the focus. Second ray हम ऑप्टिकल सेंटर से ले जाएंगे, यहाँ इंटरसेक्ट जहाँ करेगा that is image. तो ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आता है कि मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ऑब्जेक्ट है तो इमेज भी मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनता है। नेक्स्ट मैंने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा है? Between C one and F one, इनके बीच में ऑब्जेक्ट को रखा है। तो यहाँ भी वही प्रोसेस है, हम पैरेलल ले जाएंगे, फोकस से पास कराएंगे और एक ऑप्टिकल सेंटर से ले जाएंगे, जहाँ इंटरसेक्ट करेगा इमेज बन जाएगा, real and inverted and it is magnified. Next हम अगर फोकस पे ऑब्जेक्ट को रखें, फोकस पे, तो diagram is same, parallel axis, principal के पैरेलल हम रे इमेजिन करेंगे, फोकस से पास करेगा, एक ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगा। ये हम दोनों पैरेलल रेस हो जाएंगे तो they never meet, they meet at infinity. तो इमेज हम कहेंगे इमेज is at infinity. अगर फोकस में मेरा ऑब्जेक्ट है तो इमेज मेरा इन्फिनिटी पे बन रहा है।
Now this is the exceptional case जहां हमको वर्चुअल इमेज बनती है। वर्चुअल इमेज के लिए हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को, ये मेरा ऑब्जेक्ट है, A and B is the object. जब हम ऑब्जेक्ट को पोल, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखेंगे, दैट हम रे डायग्राम उसे बनाएंगे, यहाँ से एक पैरेलल रे इमेजिन करेंगे, it pass through the focus and एक एक ऑप्टिकल सेंटर से, तो दोनों को हम जब पीछे की तरफ प्रोड्यूस करेंगे, they will form the enlarge image A dash B dash. तो ये मेरा वर्चुअल इमेज है। क्लियर। तो इतना आपको रे डायग्राम प्रैक्टिस कर लेना है in case of convex lens. और आपके N C E R T books में भी दे रखा है, आप ये पेज नंबर देख लेंगे, that is one hundred eighty में ये रे डायग्राम दिया हुआ है और और चार्ट भी दे रखा है, ये चार्ट वन हंड्रेड सेवेंटी एट में ये ये चार्ट दे रखा है। इसमें आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे कि कहाँ ऑब्जेक्ट रखेंगे तो कहाँ इमेज बनेगा और उसका नेचर क्या होगा, right. But ray diagram is very important, ray diagram is very important for convex lens. इसी तरह से हम डिस्कस करेंगे concave lens. concave lens केवल वर्चुअल इमेज देता है, तो पहले आप इसको नोट कर लीजिए। तो बच्चों नेक्स्ट है image formation by concave lens. आपके एन सी ई आर टी में केवल दो डायग्राम दे रखा है, इसको आपको प्रैक्टिस कर लेना है। तो पहला है कि जब ये concave lens है, जब ऑब्जेक्ट मेरा इन्फिनिटी में है तो इन्फिनिटी से पैरेलल रेस इमेजिन करेंगे और concave lens क्या होता है, डाइवर्जिंग नेचर होता है, ये डाइवर्स कर देगा और जब हम इसको पीछे की तरफ प्रोड्यूस करेंगे तो यहाँ पे फोकस पे ये मीट करेगा। That is the image. If object is at infinity the image is formed at focus. Clear. And इसी तरह से नेक्स्ट है डायग्राम जो आपका कि हम ऑब्जेक्ट को कहीं भी रखेंगे, इन्फिनिटी से इन्फिनिटी से पोल के बीच में कहीं भी रखेंगे तो that is ये ऑब्जेक्ट मैंने रखा है ए बी, तो यहाँ से हम रे इमेजिन करेंगे वो डाइवर्ज हो जाएगा, दूसरा रे हम ऑप्टिकल सेंटर से पास करेंगे तो जहाँ इंटरसेक्ट करेगा that is the image formation. तो ये वर्चुअल इमेज है, ये भी वर्चुअल इमेज है, ये मतलब डिमिनिश्ड है एंड वर्चुअल इरेक्ट इमेज है। क्लियर। तो इसको आप प्रैक्टिस कर लेंगे। ये भी आपके एन सी ई आर टी में दे रखा है, ये दो डायग्राम दिया है, this to diagram, इसको आप अच्छी तरह से अभ्यास कर लेंगे। और चार्ट भी दे रखा है, that is table, कहाँ रखने से कहाँ इमेज बनेगा, ये दो ये छोटा सा टेबल दिया है, only two position is there. दोनों केस में वर्चुअल एंड इरेक्ट है। क्लियर। तो इसको आप नोट कर लेंगे।
तो इतना आपको रे डायग्राम अभ्यास कर लेना है, प्रैक्टिस कर लेना है। It is very important, exam में स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता है, that is draw the ray diagram for a convex lens और concave lens when object is placed at C, beyond C, between F and C, between pole and focus, right. और कुछ कभी कभी तो कुछ डायग्राम इनकम्प्लीट दिया रहता है, कहता है उसको कंप्लीट करो। तो बच्चों जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप इस आप में स्किल्स डेवलप होंगे, आप सही सही रे डायग्राम बना पाएंगे। I hope you enjoy my video. इसको अभ्यास करिए, पढ़िए और मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, पढ़ते रहिए। Thank you.